हेलो गाइज गुड नोंगैं तो आज की बलॉग की शुआत होती है अपने गर से ँपने चोटे जोटा प्यारे प्यारे क्योट क्यूट से बतीजे मेरा यक्षू END इवीशा तो आज मुडोग की शुआत हो नी जमरदस मेरे भाई तो बने रहे मेरें मैं आज 500 में तो तो भाई मेरा नाम है अर्जुन तोमर और आप देख रहे हैं मेरा यूटूब चैनल अर्जुन तोमर पहाड़ी क्यों जी कौन ता चैनल अर्जुन तोमर जोड से बोल यार थोड़ा जोड तोमर पहाड़ी पहाड़ी यक्षू बोले इधर हैलो करते हैं यहां देख को भी जाना को करेगा वाज क्या ही मोले भाई हाँ और पूरी बच्छा पार्टी बैठी है घर में अभी ये भाई वही वाला चस्मा है अपना 200 रुपे वाला दो सो रुपे वाला होली के मेले वाला तो आज वही डाल के चल रहा है क्यों तरह को भी चीए है निभिशा के लि और रहा निभु को भी इंव्याशा ही बाग्ट चीए तेरको भी चीए कैसे वहला चीए तेरे को चश्मा इसको अटिशा पारेक अपनीदिह तेरिया फॉरेस्ट एरिया के दरफ पे हैं इस जारा हूं भैई अपने के तो धूल अधनी तो धेशे तो आवाज भैसी आ रही है गाइस इधर यह पूरा जंगल है तो इस जंगल में काफी जंगली जानवर से हैं अभी मेरे को एक जंगली मुर्गे की आवाज अभी सुनाई दे रही थी हो सकता है कि आपको अभी सुनाई दे इस ब्लॉग में सुनिए गाइज गोर से सुनिए यह देखिए जंगली मुर्गा कहीं यहीं कहीं है अपने आसपास ही है यह पूरा अपना फोरेश एरिया भाई इसी जंगल में बहुत बार में अपने लगडी घास के लिए गया हूँ और काफी जाता रहता हूँ और अपनी अयहा यही है वह आवाज भाई यह मुर्गे की अवाज जंगली मुर्गा दर जंगल में अभी तो अगर शिकारी जाते हैं तौभी वह इस मुर्गे को मार के लेएांगे बनाएंगे श्षाम को बड़ी खालना तो इसका तो गाइस मैं अभी निकल रहा हूँ किलोड के लिए बाइक अपनी यह इधर है तो किलोड में है कुछ काम तो वहां का काम निपटा के फिर आता हूँ वापिस अपने गाउं के में और फिर देखते हैं क्या कुछ और है आज ब्लॉग में तो इसी रोड से निकलना है अपना सब्सक्राइब करें मेरे भाई मुझे उमीद है कि आप लोगों को मेरे ब्लॉग काफी पसंद आएंगे और भाई जो मेरे कुछ मित्रगण है वो इस वीडियो को किर्प्या कंटिनीव देखें यह बीच-बीच में स्कीप करने वाली जो आदत है ना आपकी इसको छोड़ पर लेre थे उतिस सेकेंड़ देखते हो याशार मेरे बाई कुछ तो देखो यह तो धोड़ा तो देखो मेरे वाई 50 प्रसंट तो देखो कटनी चालू हो चुकी है क्योंकि इदर थोड़ा ज़्यादा गर्मी रहती है गरम है यह तोड़ा डाउन है पहाट में से थोड़ा हटके है यह वाला एरिया तो यहां पर घ्याओं लगवग कटनी स्टार्ट हो चुकी है और कई भाई लोगों ने तो यहां पर निकाली भी ग्याओं यह देख लिया जो बीच-बीच में स्पोर्ट दिख रहे हैं यहां पर कई अपने जो किसान भाई है उन्होंने ग्याओं निकाल भी लिए तो चलते हैं भाई अब हिसी रोड़ से वापिस अपने गाउं की और कलाता की और बाकी है सामने वही उत्राखंड के पह हटके और एक सडक किनारे लेकिन जो पहाडों के जो रोड है ना मेरे भाई वो कुछ और ही है रखंश कर जो अपने गाउं का रोड है वह भी कुछ एक नेक्स लेवल तक ही है मेरे भाई काफी खतनाक रोड है मेरे भाई आप लोग देखेंगे तो आप लोगों को लगेगा कि भाई पहाड में एक तो कच्चा रोड है और दूसरा फिर ये बाइक पीछे खड़ी है बाइक पे चलना पस बहुत आफ़त का काम है मेरे भाई और साथ में इतनी बड़ी बड़ी गहराई है ना कि पूछो ही मत सीधी टॉस नजी दिखती है मेरे भाई आप देख सकते हैं ये मेरे पीछे ये रोड है मेरे भाई और ये उपर को कितना खतनाक वाला पहाड है तूटा हुआ लेंड स्लाइड भी होता है बारिश के टाइम पही चलीक है जिए टाया कीming मेरे भाई ये ही सड़क है मेरे भाई मेरे गाउं की कि जो क्या भी ना तो इससे कोई एभिड निंगा हुआ है और यह उपर को भील आप देसकते हैं कैसा है और यह नीचे वाला नजारह है कुछ और यह कर सीदी यहां से निकरी हो अगर खुदाना खासता कोई यहां से गिरता है एक तो कच्चा रोड है और दूसरा साइड में कोई भी प्रोटेक्शन वाल नहीं लगी है मेरे भाई तो यहां से अगर कुछ भी हो जाता है अनोनी तो सीधा वो भाई बचने के चांस कुछ भी नहीं है सीधा टॉंस नदी मे नहीं जाके गिरेगा और कहीं बार ऐसे एक्सिडेंट हो चुके हैं पहाडों में आपने सुना होगा पहाडों में खासकर अभी त्यूनी अटाल वाला जो रोड है यह वाला यह भी काफी डेंजर है इस रोड पे भी आपको काफी न्यूस मिली होगी कि जो गाड़ी है वो नहीं लोगों पहाड जितने दूर से सुन्दर लगते ना देखने में उससे ज्यादा जब आप इसमें चड़ोगे और पहाडों को समझोगे तो उतने खत्रनाक भी होते हैं मेरे भाई इन पहाडों पे चड़ना और चलना बहुत मुसीवत का काम है मेरे भाई तो जो भी लोग अपने इस वीडियो को देख रहे हैं और लाइक करें कमेंट करें और शेयर करना ना भूले मेरे भाई और जो नया है वो सब्सक्राइब चैनल को जरूर करें अर्जुन तो अमर पहाड़ी दो फैर का टाइम हो चुका है भाई तो जो बकरियां थी जंगल चुगने क के लिए गई थी वो भी अपना गर निकल रही है और बैल भी साथ में अपने गर की गाउं की और चल पड़े अपना वापिस दोफैर हो चुगी ज्यादा भाई लोगों पाड़ों का नजरा तो कुछ ऐसा कुछ और ही होता है क्योंकि यह टो डेली रूटीन में आता है जिसंके पास बकरियां हैं किसी पास बैल हैं गायें है बेंस है तो पाडों हर घर में आपको कोई नदन मिलेगा ही मिलेगा तो तो ऐसे ही फिर से इनको चुगने के लिए खोल देंगे